नमस्कार, आप देख रहे हैं news broadcast24, मैं हूं आपके साथ अंजू भाटी। गुरुग्राम में क्लब के bouncer की एक बार फिर गुंडागर्दी देखने को मिली है। इस बार क्लब के बाउंसरों ने नेशनल लेवल के एथलीट समेत 5 लोगों को बेरहमी से पीटा। यह मामला गुरुग्राम के सेक्टर-29 स्थित STUDIO XO पब बार का है, जहां बर्थडे पार्टी मनाने गए एथलीट समेत 6 लोगों के साथ जमकर मारपीट की गई। नेशनल लेवल के एथलीट को क्लब में बर्थडे पार्टी करना महंगा पड़ गया। दरअसल नेशनल बॉडी बिल्डर मोहन मिश्रा का बीती 19 तारीख को जन्मदिन था और जन्मदिन मनाने के लिए मोहन अपने छोटे भाई और 4 दोस्तों के साथ गुरुग्राम के सेक्टर-29 स्थित STUDIO XO पब बार में पहुंचे और डांस करने लगे, तो उनको क्लब के मैनेजर साहिल ने बाहर जाने को कहा। बस इसी बीच उनकी कहा सुनी हो गई, लेकिन विवाद इतना बढ़ गया कि मैनेजर ने bouncer को बुला सभी की बेरहमी से पिटाई करवा दी। शिकायतकर्ता मोहन मिश्रा ने कहा कि वह नेशनल लेवल के बॉडी बिल्डर हैं, जो कई खिताब जीत चुके हैं। उन्होंने बताया कि क्लब के अंदर उनको मैनेजर साहिल ने ही टेबल दिलवाई थी, लेकिन कुछ ही देर बाद साहिल ने उनको क्लब से बाहर जाने के लिए कहा और इस बीच विवाद इतना बढ़ गया कि जैसे ही वह क्लब के बाहर पहुंचे वैसे ही आधा दर्जन बाउंसरों ने उनको लाठी डंडों से बेरहमी से पीटा।
हाँ जी, हाय हाय, मेरा नाम मोहन वशिष्ठ है। मैं एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर हूँ। मैं इंडिया को रिप्रेजेंट करता हूँ। रिसेंटली मैंने अभी स्टेट लेवल चैम्पियनशिप भी जीती है, जिसका नाम है एनपीसी दिल्ली, जो कि 14 अक्टूबर को हुई थी। मेरा अपना एक जिम है जो एक प्राइवेट ट्रेनिंग फैसिलिटी है, जिसका नाम मूवमेंट बेस्ड फिटनेस है। उन्नीस नवंबर को मेरा बर्थडे था, तो उस बर्थडे वाले दिन रात को हम पा, party करने गए थे। party करने नहीं, बेसिकली खाने गए थे। तो उसके ऊपर एक जगह है बिग पिक्चर, तो वहाँ पे हम खा पी रहे थे। फिर हमारे दोस्तों ने बोला कि यार चलो ठीक है, थोड़ा नाच कूद भी लेते हैं। तो नीचे ही एक जगह है एक्सो STUDIO XO बार, तो हम वहाँ पे चले गए। तो वहाँ पे गए तो ऐसा नहीं कि हमने जबरन कोई एंट्री करी हो, हम चार पांच दोस्त थे, हम we were just enjoying there. और हम एक ऐसे एरिया में थे जो कि इनका कहने का मतलब था कि प्राइवेट है, पर हमें वहाँ से भी वहाँ पे भी जाने से किसी ने रोका नहीं, हम अपना एंजॉय कर रहे थे। तो फिर साहिल करके एक मैनेजर है वहाँ पे, वो हमारे पास आता है और कहता है कि आप अलाउड नहीं हो यहाँ पे और आप यहाँ से निकल जाओ। तो हमने बोला कोई बात नहीं भाई, हमें यहाँ पे आने से किसी ने रोका थोड़ी था, आप लोगों ने ही हमें घुसाया यहाँ पे और we are paying here, we हम अगर आपको हमसे टेबल का कुछ लेना है आप टेबल का लो, आपको जो भी आपका बनता है आप लो, and and just don't disturb us. फिर कहा फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, पाँच दस मिनट में हम फिर भी चले जाएंगे, कोई ऐसा प्रॉब्लम भी नहीं है, क्योंकि वैसे भी लेट हो गए थे यार हम party वार्टी करने। नहीं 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 नहीं, बाहर जहाँ पे party होती है वहीं पे थे हम। और ऐसा भी नहीं कि हम एग्रेसिव थे या ज़्यादा कुछ पी रखे थे, ऐसा भी कुछ नहीं था। हम अपना बिल्कुल कैजुअली एंजॉय कर रहे थे। किसी से मैं कह रहा हूँ हमारा कंधा भी नहीं टच हुआ होगा। पर चलो हमने फिर भी ये बोला कि पाँच दस मिनट में हम फिर भी निकल जाएंगे अगर हमारे वजह से किसी को डिस्टर्बेंस हो रही है, कुछ डेकोरम ब्रेक हो रहा है। बट एनी वे ऐसा कुछ भी था नहीं वैसे।
पर फिर उसको पता नहीं क्या हुआ, उसको शायद उसके ईगो पे लगी हो। उसके बाद उसने शायद मेरे ख्याल तुषार गुलाटी जो कि वहाँ का ओनर है, वो भी उस टाइम बता रहे थे कि क्लब में था, उसके कहने पे जो कि उसने साहिल ने खुद ही बोला था कि उसके कहने पे ही वो हमारे पास आया था। फिर उसने बाहर के किसी लड़के को बुलाया जो कि शायद कोई bouncer एजेंसी का वो हेड करता है, जिसका नाम जोगिंदर था। उसने आके मेरे से बदतमीज़ी करी है, उसने गाली गलौज करी है, जिसका जवाब मैंने भी शायद उसे कुछ बोला होगा, मैं नहीं कहूँगा, पर उसने बहुत ही ज़्यादा कुछ आके बोला होगा, तो मैंने छोटा मोटा ज़रूर बोला होगा। पर उसके बाद उनका ईगो क्लैश हुआ है। फिर उसने बाहर जाके बाउंसरों को, इन हाउस बाउंसर्स को ने को ने कुछ नहीं कहा, उसने उन्हें कांटेक्ट भी नहीं किया। उसने बाहर से सेक्टर-29 में जो bouncer थे, बाहर से लड़के आए हैं। अब वो bouncer थे नहीं थे, गुंडे थे, बदमाश थे, कुछ नहीं पता, बाहर से लड़के आए हैं। फिर वो हमें बाहर लेके गए हैं पुलिस वालों के साथ, और उसके बाद पूरा सीन हुआ है। और पूरी प्लानिंग से उन्होंने मेरे मुंह पे बोर्ड मारा है और डंडे मारे हैं, और हाथ में मेरे अभी तक स्वेलिंग है। 19 नवंबर के बाद, और हाथ में अभी भी स्वेलिंग हो रखी है। आँख पे बहुत गहरा घाव था, मतलब फॉर्चुनेटली मेरी एक आँख बच गई, पर आँख इतनी मोटी हो रखी थी, होंठ अंदर से सारे फटे हुए हैं, और मेरा ये जो सामने वाला जो दांत है वो थोड़ा थोड़ा सा हिल रहा है। तो डंडे और पंच और board, I am I am I am very much sure that they must be around, मैं बिल्कुल कह सकता हूँ शायद 5 या 6 लोग तो होंगे, इंक्लूडिंग द बाउंसर्स, 5-6 लोग होंगे बिल्कुल प्लानिंग से। बिल्कुल प्लानिंग तो उसी की थी, अगर वो उंग-, वो उंगली ना करता, वो ना फ़ोन करता, ना सब कुछ प्लान। इसमें तुषार गुलाटी ओनर से लेके साहिल मैनेजर और बाहर के जो bouncer थे, सारे प्लान था। इतना आप बताओ ना, इतना कैसे लग सकती है? मैं कह रहा हूँ एक दो गुटों में मारपीट भी हो जाती है तो भी इतनी नहीं लगती। आप बताओ ना, वो भी बाहर ले जाया गया। अगर इनका झगड़ा ही था इनके मन में तो अंदर क्यों नहीं करते? बाहर बिल्कुल बाहर मतलब बिल्कुल एंट्रेंस पे, अ, बाहर के लेके जाया गया, वहाँ पे, अ, मारपीट हुई। और सिर्फ मेरे अकेले के साथ नहीं, मेरे, मेरे साथ जो लड़के थे जो सारे एंजॉय कर रहे थे, उन सब के साथ मारपीट हुई है, डंडों से मारा है, पंचे से मारा है। और अब मैं ये कहूँगा पुलिस वाले ऑलरेडी वहीं पे ही थे, पुलिस वाले ऑलरेडी वहीं पे थे और उनके सामने सब कुछ हुआ, पुलिस के सामने मारपीट हुई है। और मेरे ख्याल से, अ, 6-7 लोग थे वहाँ पे पुलिस, पुल-, अ, पुलिस के। बट वेरी अनफॉर्चुनेट, डंडों और पंचेस के सामने कौन आता है, मैं उसमें पुलिस वालों को नहीं ब्लेम करूँगा, but, uh, very unfortunate. I mean, मैं, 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 हम तो खैर हम ठीक ठाक है, मतलब एथलीट हैं तो एक झेलने की क्षमता थोड़ी सी ज़्यादा है, पर जिस तरीके से मारपीट हुई है, एक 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 की कोई नॉर्मल लड़का, एक लेमैन इस मार को झेल नहीं सकता। वो उसको he must he would have been broken up. तब हम पुलिस स्टेशन इस हालत में ही नहीं थे, हम पुलिस स्टेशन गए थे। पर आप बताओ ना, इतनी मैं, मेरी तो मैं I was not I was in a state of shock. मैं क्या बोलूँगा, या तो मैं पहले घर जाके आराम कर लूँ, पहले तो मेरे को समझ ही आया, I was I was clueless basically. मैं एक जगह जा रहा हूँ जहाँ पे मैंने पैसे दिए, जहाँ पे मैं अपना एंजॉय कर रहा हूँ, वहाँ पे इतनी प्लानिंग प्लॉटिंग के साथ आपके साथ वारदात हो जाए तो बेसिकली आप तो आपको 24 घंटे तो आपको आप, आप क्लूलेस रहोगे। आप ये कहोगे यार मैं अभी यहाँ से निकल जाऊँ, बाद में देखता हूँ मैं। मैं उस चीज़ को एम्फेसाइज नहीं कर रहा, बट जो कि मेरे को करना भी चाहिए। मेरी एक गोल्ड की चेन थी, 4 तोले के आसपास की थी, 40 ग्राम्स की थी। वो आधी एक टुकड़ा मेरे पास बचा हुआ है, जो मैंने पुलिस एस एच ओ साहब को भी बताया कि 5-7 ग्राम का टुकड़ा मेरे पास बचा हुआ है, बाकी का गायब है, और जो कि पुलिस वालों ने बरामद भी कर ली है। आ, ये चेन स्नैचिंग हुई है, आ, जोगिंदर ने जो कि करी है, क्योंकि मेरी झड़प उसी के साथ हो रही थी, जोगिंदर और जो 2 bouncer और उसने बुला रखे थे, तो चेन स्नैचिंग हुई है। अभी इन्होंने बरामद कहाँ से करी है मेरे को नहीं पता, क्योंकि आ, हाँ पर चेन तोड़ ली गई मेरी। मेरे को ऐसा लगता है कि आ, पुलिस द्वारा करी गई कार्रवाई और बेहतर हो सकती है। आ, मैं कोई आरोप नहीं लगाना चाहूँगा, पर मेरे को ऐसा लगता है वो और बेहतर हो सकती है, आ, क्योंकि और बहुत गुंजाइश है इस केस में, क्योंकि सेक्टर-29 में ये चीज़ें होती रहती हैं। मैं तो बिल्कुल प्रेफर नहीं करता 29 जाना, पर उस अब गया हूँ तो इसमें थोड़ी बहुत गलती मेरी भी बनती है, पर पुलिस की तरफ से और कार्रवाई होनी चाहिए। हाँ बिल्कुल, मैं मानता हूँ मानता हूँ चीज़ें चीज़ें थोड़ी टाइट हो सकती हैं और होनी भी चाहिए। C T C C T V footage is the best thing that जिसमें सब कुछ है, और सी सी टी वी फुटेज में ही, क्योंकि वो बिल्कुल STUDIO XO बार के गेट की बात है, बिल्कुल एंट्रेंस की बात है, तो मैं I am sure वहाँ पे कैमराज होंगे और उसमें सब कुछ कैप्चर है। और अगर आ, सबसे बेस्ट किसी को एविडेंस चाहिए तो वो सीसीटीवी फुटेज देख ले। और कुछ फ़ोटोज़ जो मेरे पास हैं, जितना मैं उस स्टेट में था, माइंडसेट में था कि मैं फ़ोटोज़ ले सकूँ, एक आध वीडियो ले सकूँ, तो उतना मैंने ले लिया, बाकी ऐसे मेरे पास कोई वीडियो वगैरह नहीं है।
गौरतलब है कि यह कोई पहला मामला नहीं है जब क्लब में इस तरह से bouncer द्वारा मारपीट की गई हो। इससे पहले भी अनेकों मामले सामने आ चुके हैं जहां क्लब में बाउंसरों की गुंडागर्दी देखने को मिली, लेकिन उसके बावजूद जिला प्रशासन और गुरुग्राम पुलिस क्लब में बाउंसरों की गुंडागर्दी पर रोक लगाने में नाकाम हो रहे हैं। वहीं अब गुरुग्राम पुलिस ने नामजद bouncer समेत मैनेजर साहिल और क्लब के मालिक तुषार गुलाटी पर विभिन्न धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। बहरहाल गुरुग्राम पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए news broadcast 24। नमस्कार।